हेलो फ्रेंड्स, भार्ती इस कुजिन में आपका स्वागत है, मैं भार्ती पाटनी आज आपको बताने जा रहे हूं सत्तू, जो कि मैं डिफरेंट एक्स से बताऊंगे आपको, आए देखते हैं, इसमें हमें चाहिए क्योंकि बनाना हमें सत्तू, वैसे तो सत्तू कई प्रक बना सकते हैं, गर्मी में बहुत ही रहत देता है, ठंड़क देता है, प्लस लू से आपको बचाता है, और बोड़ी को हैल्दी रखता है, आज आपको बता रहे हैं चने वाला सत्तू, जो कि मैंने बजार से रैडिमेट लिया है, आप चाहें तो इसमें घर्ट में भी बना चली बनाते हैं, मीठा सकतू, इसमें हम लेंगे, चार चमच, सकतू, दो चमच, यह पाउडर शूगर है, जो चाहें तो साबुत वाली चीनी भी ले चाकते हैं, थोड़ा सा मैं इसको अच्छा टेस्ट देने के लिए काला नमक डालेगी, आप चाहें तो बिना नमक के भी बना सकते हैं, और हलका सा पोधी ना इसमें डालेगी, आदा नीबू करस काफी है इसमें, अब एग्रास पाई डाते हैं, और इसको चाहें तो चम मस्से या मैं बीटर से करती हूं, यह देखे, बन करता है या हो गया हमारा, मेठा वाला सकतो, इसे गाड़ा गाड़ा ही बनाएंगे, ज्याधा पतला, यह अच्छा नहीं लगता, अब इसमें इसको ग्लास से पॉर करेंगे, पहले हम डालेंगे थोड़ी से बरफ, जो कि हमने करश कर लिये, अब बादेंगे हमारा पनाया होगा सकतो, तैयार है हमारा चने का मीठा सकतो, अब मैं आपको बताती हूं, नमकीन वाला सकतो बनाना इसमें भी कोई चार चमन डालेंगे, एक ग्लास पानी, आदा लेबू, वन पिंच कारा नमक, और पंच पिंच ही सपेज नमक इसमें डालेंगे हम, थोड़ा सा सिखा हुआ चीरा, थोड़ा सब को दीना, थोड़ा सी गे जो बारी स्घूरे हम इसमें डाल देंगे, बीटर से अच्छे से मिला लेंगे चाह, आप चंबस से मिला लए, चैह, भी डालेंगे, अच्छे से , मिला लेंगे आफ इसमें जैने चैने इन करय Kirks हो गया हाई हमारा, हम इसको ग्लास से पोड लिएग एक बार इसको हिलाना जरूर क्योंकि यह नीचे बैठ जाता है थोड़ी से बड़ा और नैसा के मैंने बोला इसको हिला के पीदी इसको ग्यास में पूर करना है नमक आप अपने स्वाद के अनुसर जाजब हम भी कर सकते हैं यह बहुत ही बड़िया हमारा नमस्कीन सद्टो बनकर तयार हुआ है आप लोग भी सिल्क बना के देखिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और पसंद आए तो प्लीज शेयर दीजिए तयार है हमारा चाने का मीठा और नमकीन दोनों तरह के के सब्तू आप भी इसे बना के देखिए और प्लीज एंजोई दीजिए झाल